करन पतेल गौहर खान और कामिया पंजाबी हो गए हैं एक और कर रहे हैं बिग बॉस कंटेस्टिन हिना खान को टागट थैंक्स तू सोशल मीडिया की टेलिविजिन सिलेब्स अपने उपीनिन्स ओपनली शेर कर रहे हैं विद यर ओडियन्स वेल टेली मसाला लाया है इन तीनों सिलेब्स के ट्वीट जो कर रहे हैं सीधा हिना को टागट अरे भाई ये चाइना की स्पीकर्स का साउंड कम हो गया चलो कोई बात नहीं बैटरी रिचार्ज करके आ जाओ हम यही वेट करेंगे लेकिन आना हाँ वना मज़ा नहीं आएगा आखिर ग्रेस का सवाल है हाई दिल खुश हो गया जिनकी जलती है न माक कसम उनको जलाने का मज़ा उतना ही ज्यादा आता है अब तो इनका घुसा भी गुदगुदी का काम करने लगा है इसे बेशर्मी कहलो या ग्रेस क्योंकि आपके मुताबिक तो इन दोनों वर्ट का मतलब सेम ही होगा I'm sure हिना खान, you have officially lost all respect. Only an insecure person puts others down. And no, your paid PR outside cannot control this damage. Thank you love. Intelligent and successful women boost each other's confidence and grow together. हाई अच्छाई और तमीज तो सीखी नहीं. बात करना सीखा होता तो आज जूटे घमण में आके कहीं गई बात पे लोग इतना हसते नहीं. लॉल, अल्ला सबको तरक्की दे. आमीन. घमण ने आज तक किसी का कुछ भला नहीं किया. साक्षी तनवर, you are beautiful. Oh my God, जो मैंने देखा क्या वो सच है? Is this woman for real? कौन है ये? कहां से आई? गोहर खान, I love you and I'm so proud of you. साक्षी तनवर की तरह पहले बन कर दिखाओ, madam. हिना खान, आप तो उनका नाम लेने के भी लायक नहीं हो. प्रियांग संचालक कम हिना का चमचा ज्यादा लगा. हिना खान के बारे में क्या कहे? कुछ कहने के लिए बचा ही नहीं अब. घटिया to the core. टास्क हमने भी किये है बॉस, ऐसे तो हम कभी नहीं थे. लॉस्ट बॉइ 54, यू आ माई जान, लव्ट यू वन्स अगेन. हैश्टाग बीबी 11. वेल, करन, काम्य और गोहर ने तो ठान ली है हिना को सपोर्ट नहीं करने की. आपका क्या कहना है इन ट्वीट्स को लेकर? अपने लाइक्स और कमेंट्स करके हमें जरूर बताईए.